तो हेलो गाइस, कैसा आप सभी लोग, स्वागत है एक और न्यू गेम प्ले में। और आज हम दोबारा से खेलने जा रहे हैं Last Day Rules Survival. तो गाइस जैसा कि आप सभी को पता है कि मैं लगातार अब इस सर्वर में रेड करने की तैयारी कर चुका हूं और मुझे करनी है अब इस सर्वर में रेड ही रेड। तो यहाँ पे आज एक ये नया बेस बन गया था पूरा आयरन का। वैसे ये बेस छोटा है बट मुझे इस पे रेड करनी है क्योंकि छोटे से छोटा बेस में रेड करूँगा जो भी आयरन का या स्टील का होगा। बस ये है कि लकड़ी के बेस पे ज़्यादातर मैं रेड नहीं करूँगा क्योंकि लकड़ी के बेस जो बंदे बनाएंगे वो मतलब या तो सर्वर छोड़ देते हैं, इसीलिए वो लकड़ी का बेस बना के चले जाते हैं। तो अभी बिना टाइम गवाए मैं इस पे हेडमेड लगा चुका हूँ बेस पे। और चलो यार अंदर की साइड में देखते हैं, यहाँ पे एक और सिंगल डोर आ चुका है आयरन का, तो इस पे भी मैं हेडमेड लगा देता हूँ। काफ़ी सारे हेडमेड और सिंपल ऑयल बम बना के लाया हूँ मैं। सिंपल ऑयल बम वैसे दो ही लाया हूँ क्योंकि मुझे पता है कि इस बेस में कैबिनेट मिल जाएगी, तो कैबिनेट पे दो सिंपल ऑयल बम लगाने हैं बस। तो गाइस यार यहाँ से मुझे ना वुड स्टोरेज दिखाई दे रहे हैं जो कि वाल के अंदर है, तो मैंने हेडमेड लगा दिए बेसल के ऊपर ताकि मतलब दोनों तरफ डैमेज जाए। तो चलो अभी मैं अंदर एंटर हो चुका हूँ बेस के, और देखो बंदे के बैग में कितनी सारी लूट भरी हुई है। भाई साहब इसके बैग में वैसे तो काफ़ी लूट ऐसी है जो मैं ले सकता हूँ, कुछ तो फालतू है लेकिन काम काम की लूट मैं ले लेता हूँ। अब जैसा कि मैंने पहले बताया था कि ये बेस आज ही बना है क्योंकि मुझे इधर के एरिया का पूरा पता रहता है यार, तो ये बंदा आज ही बेस बनाया था और आज ही मैं इसके बेस पे रेड कर दिया हूँ, तो इसलिए इसके बेस में लूट कम मिलेगी। लेकिन यार मुझे तो देखो हर बेस रेड करना है, मैं यही सोच के आया हूँ, तो इसलिए सभी बेस रेड कर रहा हूँ। भाई ये इतनी एडवर्क बेंच का करता क्या है बंदा यार, मेरी ये समझ में नहीं आ रही। देखो कितनी सारी एडवर्क बेंच लगा रखी है इसने। ये तो मुझे गाइस यार मतलब सर्वर वाइपर का भी पापा लग रहा है यार सच में, मतलब चार चार एडवर्क बेंच लगा रखी है और मैं ये बोल रहा हूँ कि मैं सर्वर वाइप करूंगा, मैंने एक एडवर्क बेंच लगा रखी है यार। अब बताओ कौन है सर्वर वाइपर, ये है या मैं हूँ, पता नहीं चल रहा यार ये तो। खैर मुझे इसकी टीसी मिल चुकी थी तो मैंने टीसी पे दो सिंपल ऑयल बम लगा दिए हैं और अब मतलब अपनी टीसी रेडी थी तो मैंने टीसी लगा भी दी है अपनी। चलो इधर की लूट बाद में देखेंगे, पहले एक काम करता हूँ इधर की साइड में वाल लगा के ये घर में पूरी तरह से पैक कर देता हूँ, ठीक है, ताकि कोई बंदा बीच में आके मतलब थर्ड पार्टी ना कर दे। ओके चलो यार आयरन तो है नहीं, नहीं तो मैं आयरन से अपग्रेड कर देता। चलो अभी सारी लूट ले लेता हूँ कैबिनेट की। यार स्टील भी मिली है थोड़ी बहुत और साथ ही साथ टाइटेनियम भी मिली है, इक्कीस ही टाइटेनियम मिली है वो तो। यार गाइस अगर ज़्यादा टाइटेनियम मिल जाती ना तो ज़्यादा अच्छा रहता। वैसे यहाँ पे क्या क्या है यार इसके लूट, ओके शॉटगन ही शॉटगन भर रखी है। इधर की साइड में एक चेचिस दिखाई दिया यार, चेचिस तो मुझे ले लेना चाहिए यार। चलो तो चेचिस मैंने ले लिया है क्योंकि आगे जाके कार बनाने की ज़रूरत पड़ेगी यार गाइस। अब यहाँ पे है पूरी की पूरी वुड स्टोरेज की फैक्ट्री, तो पूरी की पूरी वुड स्टोरेज फैक्ट्री को हमें मतलब चेक करना है कि इनमें क्या क्या लूट है। पहले यहाँ की देख लेता हूँ यार कुछ काम की लूट है या नहीं है। चलो तो इधर तो वैसे कुछ यार बोन के आर्मर पड़ी है, चलो छोड़ो यार इसको। कुछ यार गन भी पड़ी है वैसे तो दो चार। इसमें एक पर्पल कार्ड मिल गया मुझे और ये मतलब आयरन प्लेट मिल चुकी है।
लॉन्चर भी है इसमें, लॉन्चर ले लेता हूँ मैं, क्या है मतलब बजूका बनाने में काम आएगा। और रॉकेट शेल भी मिल गई है और हेडमेड सी फोर भी मिला है। तो यहाँ पे आयरन आर्मर के दो पार्ट भी मिले हैं, वो भी मैंने ले लिए यार, क्योंकि मुझे मतलब काम काम की सारी लूट ले लेनी है। वैसे आयरन आर्मर इतनी भी इंपॉर्टेंट नहीं है यार, लेकिन फिर भी मैंने ले लिए। तो सारे वुड स्टोरेज में तोड़ ही देता हूँ, क्योंकि इतने सारे चेक करने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाएगा। ओके चलो इधर के सारे वुड स्टोरेज तोड़ दिए मैंने, इधर के भी तोड़ देता हूँ। अब क्या थोड़ा संभल के तोड़ रहा हूँ मैं, नहीं तो ये क्या है मतलब बेसल टूट जाएगी तो मिस्टेक हो जाएगी यार गाइस। यहाँ पे तो कुछ भी खास लूट नहीं मिली यार। वैसे तो मैं सोच रहा था सल्फ़र मिल जाएगी, लेकिन सल्फ़र का तो कुछ जुगाड़ हुआ ही नहीं। तो यार इधर की साइड में गाइस मेरा ध्यान नहीं आया, लेकिन इसने डीप रिफाइनिंग लगा रखी है और डीप रिफाइनिंग में इसने आयरन तैयार कर रखी थी, तो वो मैंने ले लिया। ओके, और फर्नस भी सारे तोड़ दिए मैंने। अब फर्नस की भी सारे लूट ले लेता हूँ मैं। ओके चलो अभी जाके मुझे थोड़ी बहुत सल्फ़र मिली है, मतलब इस बंदे ने आज शुरुआत की थी तो इसलिए इतनी सल्फ़र होती है इसके पास, इससे ज़्यादा तो हो भी नहीं सकती। तो इस बेस की लूट लेकर फिर उसके बाद मैं आया हूँ यहाँ पे इस वाले बेस पर, मतलब इस पर भी मुझे रेड करनी है। तो चलो यार जल्दी से चल के इस पर भी रेड करते हैं। अब अभी जो मेरे टीममेट है ना वो ऑनलाइन नहीं है, तो इसलिए मैं अकेला ही रेड कर रहा हूँ, ठीक है। और साथ ही साथ मैं बता दूँ आप सभी को कि थोड़ा छुप छुप के रेड करनी पड़ती है, क्योंकि अगर किसी बंदे को पता चल जाए कि मतलब कोई दूसरा बंदा रेड कर रहा है तो फिर बीच में बंदे आके थर्ड पार्टी करते हैं ताकि बॉम्ब मिल जाए। तो यार इस बेस पे शायद मुझे लग रहा है कि किसी बंदे ने ना रेड की ट्राई तो की थी, क्योंकि टीसी दिखाई दे रही है, लेकिन आधी अधूरी रेड करके क्यों गया बंदा यार, मेरे ये समझ में नहीं आई बात। चलो यार हमें तो मतलब सीधी टीसी मिल चुकी है, तो मैंने टीसी तोड़ दी है, अब बाकी लूट भी अपनी हो जाएगी। तो कैबिनेट मैंने लगाई दी है, तो अब बस एक ही काम करता हूँ, सीधा डायरेक्ट इस बेस को गिरा देता हूँ, ताकि सारी की सारी लूट अगर इस बेस में होगी लूट तो सीधी नीचे ही गिर जाएगी यार। फालतू में टाइम पास करने से कोई फ़ायदा नहीं है। इधर तो टीसी लगा रखी है, इधर का हिस्सा पहले तोड़ देता हूँ। ओके चलो इधर का पूरा तोड़ दिया है मैंने, और ये स्टील की बेसल भी तोड़ दी है। चलो तो अभी बस एक ही बेसल पे बचा है बेस। ओके सारा का सारा गिरा दिया मैंने। वैसे लूट के नाम पे नीचे कुछ भी नहीं गिरा है गाइस। लार्ज स्टोरेज मुझे दिखाई दे रहे थे, लेकिन लार्ज स्टोरेज में से शायद कोई बंदा पहले ही लूट ले जा चुका था। अब इसके बाद में मैं थोड़ा आगे बढ़ा तो मुझे एक और ये वाला बेस दिखाई दिया जिस पे भी आधी अधूरी रेड हो रखी थी। तो मैंने सोचा कि यार एक बार चेक करना चाहिए, क्योंकि आधी अधूरी रेड हुई है, पूरी तो हुई नहीं है। अगर पूरी हो जाती तो बेस ही नहीं रहता यहाँ पे। तो चलो अंदर चल के देखते हैं। हेल्थ काफ़ी कम है बेस की, और यहाँ पे मुझे लग रहा है कि टीसी यहीं पर ही होगी यार पक्का। जो भी बंदा रेड किया है ना वो आधी अधूरी इसलिए किया है, उसके पास में शायद बॉम्ब खत्म हो गए होंगे। तो ये लो गाइस यार टीसी मिल गई आराम से, कोई दिक्कत ही नहीं आई। तो मेरे पास में क्या है सिंपल ऑयल बम एक ही है, तो इसलिए मैंने हेडमेड लगा दिया है। वैसे भी इतनी कोई दिक्कत नहीं है यार, कोई भी बॉम्ब लगा दो, मेरे फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि अपने पास में बॉम्ब की कमी है तो सही, लेकिन इतनी भी ज़्यादा नहीं है। अब इतनी सल्फर आ चुकी है अपने पास में, तो इसीलिए अब इतना ज़्यादा नहीं सोचना पड़ता।
अरे यार इधर का हिस्सा रह गया है, ये भी टूट जाएगा वैसे। तो यार दोस्तों अभी जो मैंने रेड की ना ये इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं रही, क्योंकि यार मतलब मैं सोच रहा था कि अच्छी खासी सल्फ़र मिल जाएगी, लेकिन इतनी भी सल्फ़र नहीं मिली यार। अब मैंने आगे की साइड में ये एक और बेस देख रखा था, तो मुझे इस पर भी रेड करनी थी, लेकिन ये लकड़ी का था। मैं यही सोच रहा था कि इस पर रेड करूँ या ना करूँ, इसलिए मैं बस यहाँ पे खड़ा खड़ा सोच ही रहा था। तभी यहाँ पे एक ये बंदा दिखाई दिया मुझे, तो इसको मैंने नॉक कर दिया है वहीं पर ही। चलो तो अभी आगे चलते हैं जल्दी से। यार यहाँ पे भी बंदा उड़ रहा है ग्लाइडर से, फिर से शायद वही बंदा है। ओके चलो यार जल्दी से उस बंदे को भी मैंने नॉक कर दिया है और अब आगे की साइड में जाता हूँ यार जल्दी से, कोई और बेस देखता हूँ ताकि मतलब रेड कर पाए यार अच्छी खासी। मुझे सल्फ़र चाहिए यार ज़्यादा। तो दोस्तों इसके बाद में मैंने अपने सभी दोस्तों को वापस ऑनलाइन बुलाया, क्योंकि मुझे यार मतलब यहाँ पे आसपास में कोई अच्छा बेस दिखाई नहीं दे रहा था रेड करने लायक। तो हमें एक बेस पता था जो पूरा मतलब स्टील से अपग्रेड था लेक कहर में, तो वहाँ पे मतलब मुझे जाना था, लेकिन मैं अकेला रेड नहीं कर सकता था। वो बेस ये है देखो। अब दोस्तों आप सभी को याद ही होगा कि मतलब सर्वर के शुरुआत में मैंने आपको ये बेस दिखाया था और मैंने बोला था कि इस बेस पे हम रेड करेंगे आगे जाके। तब ये बेस पूरा आयरन का था और इतना बड़ा भी नहीं था ये बेस, लेकिन अब देखो कितना ज़्यादा बड़ा हो चुका है यार और पूरा स्टील से अपग्रेड भी हो चुका है। तो अब हम लोगों ने सोच लिया है कि इस बेस पे रेड करेंगे, लेकिन यार मैं सोच रहा हूँ कि इस बेस पे रेड करें कैसे, क्योंकि इस बंदे ने ना काफ़ी ज़्यादा ट्रैप लगा रखे हैं यार, मतलब इतने ज़्यादा ट्रैप है और उनमें एमओ भी अनलिमिटेड डाल दी इसने, मतलब हज़ार से भी ज़्यादा एमओ डाल रखी है, मतलब एमओ ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रही है यार। तो दोस्तों ये बजूका वाले जो भाई साहब है इनको तो आप लोग जानते होंगे अच्छे खासे है ना, ये एस के ये जैसा कि मैंने पहले आप सभी को बोला था कि मैं एस के को भी बुलाऊंगा इस सर्वर में वापस काफ़ी टाइम बाद में, तो एस के आज आ चुका है खेलने के लिए Last Day Rules में। वैसे मैं एक बात बता दूं कि मतलब इस बेस के जो बंदे थे ना वो पहले काफ़ी देर तक बाहर आके फाइट किए हैं हमसे, ठीक है, लेकिन अंत में उन्हें ये लग गया कि हम लोग मतलब ऐसे जाने वाले नहीं हैं, तो उसके बाद वो जाके घर में बैठ गए अब खुद के, मतलब इसी बेस में अंदर जाके बैठ चुके हैं वो, और शायद अब वो अपने बेस को बचाएंगे, बस यही करेंगे वो, रिपेयर विपेयर यही करेंगे, और तो क्या कर सकते हैं, क्योंकि बाहर वो जब भी आ रहे हैं तो हम लोग बजूका चला रहे हैं उनके मुँह पे, तो इसलिए अब वो सोच लिए कि मतलब बचने का कोई चांस नहीं है। तो दोस्तों जो मेन बेस था वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा कैनन लगी हुई थी, तो इसलिए हमने सोचा कि जो आसपास में इसके बेस बने हुए हैं पहले उन बेस को रेड करते हैं, उसके बाद में जो मेन बेस है उसको रेड करेंगे, क्योंकि क्या है कि मतलब टीसी कनेक्ट हो जाती है अगर हम उस बेस को रेड करेंगे ना, तो ये बेस भी पास में बने हुए हैं, ये उन्हीं के है जिनका वो बड़ा वाला बेस है, तो क्या है टीसी कनेक्ट हो जाएगी ना तो वो बड़ा वाला बेस टूटेगा नहीं, और सारी लूट उसी बेस में है, मेन लूट उसी बेस में है मतलब। तो इसलिए हम लोग क्या है अभी छोटे बेस रेड कर रहे हैं आसपास के, उसके बाद में बड़े बेस का नंबर लेंगे। तो अभी जो ये छोटा वाला बेस है स्टील का, इसमें भी इन लोगों ने तो देख लो मतलब शॉटगन ट्रैप कैनन वैनन सब कुछ लगा रखी हो भाई सब, कितनी सारी स्टील रख रखी है इन्होंने, और स्टील आर्मर भी देखो। चलो तो राइफल और कैनन मैंने ले लिए इनकी, और साथ ही साथ स्टील आर्मर भी ले ही लेता हूँ यार, काम आ जाएगी, बनी बनाई मिल रही है हमें फ्री में। ओके तो गाइस अभी यहाँ पे जितनी भी लूट दिखाई दे रही है ये तो मैं उठा लेता हूँ, और टीसी भी तोड़ दिए हमारे दोस्तों ने।
तो अभी तो गन उठा लेता हूँ मैं, काफ़ी सारी एआर गन पड़ी हुई है यहाँ पे, और स्टील आर्मर भी अभी तो काफ़ी सारी है यहाँ पे, हेलमेट वेलमेट काफ़ी कुछ पड़ा है। तो इस बेस का तो काम खत्म हो चुका है, मतलब ये छोटा वाला बेस था लेकिन था पूरा स्टील का, और इसको तोड़ना स्टार्ट कर चुके हैं हमारे दोस्त। अब यही है कि एक और बेस है पास में ऐसा ही छोटा, उसको भी तोड़ना पड़ेगा, मतलब उसको भी रेड करना पड़ेगा। उसके बाद में नंबर लेंगे जो बड़ा वाला मेन बेस है उसका। लेकिन कुछ भी कहो यार दोस्तों, देखो इन्होंने ना कैनन लगाने में कोई कमी नहीं की, मतलब लार्ज स्टोरेज में भी मुझे बनी बनाई कैनन मिल रही है, और साथ ही साथ यहाँ पे देखो कितनी कैनन लगा रखी है। जबकि ये जो बेस है इनमें तो कुछ खास लूट इनकी है ही नहीं, मेन बेस में कितनी लूट होगी तो वहाँ पे इतनी कैनन इन्होंने लगा रखी है। चलो तो ये तो सारा का सारा बेस अभी तोड़ देते हैं, उसके बाद में सोचेंगे कि आगे क्या करना है यार। तो चलो यार गाइस अभी इस बेस का तो काम खत्म हो चुका है, अब नंबर लेते हैं दूसरे वाले बेस का, जो कि मतलब एक और छोटा वाला बेस है इस बड़े वाले बेस के पास में। देखो ये वाला, तो एक बार मैं आपको नीचे जाके बताता हूँ इसमें कि इसमें कितनी कैनन लगा रखी है। ये देखो, मतलब कोई बंदा अंदर जा ही नहीं सकता यार। और इस बड़े वाले बेस को भी एक बार मैं आपको दिखाता हूँ स्पॉन होकर। ये देखो, तो यहाँ पे ये बड़ा वाला बेस है और इसमें देख लो कितनी सारी कैनन लगी हुई है। और फर्नेस जो है ना, लार्ज फर्नेस, वो मतलब खुले में चल रहे हैं। ये देखो अनलिमिटेड एमो डाल रखी है भाई साहब। तो दोस्तों पहले हम लोग ये सोच रहे थे कि इस वाले बेस पे हम लोग है ना बॉम्ब से रेड करेंगे, लेकिन बाद में फिर उसके बाद इतनी सारी ट्रैप लगी हुई ना, तो हमने सोचा कि यार अब बजूका से पहले ट्रैप तोड़ेंगे और उसके बाद में इस बेस पे रेड करेंगे, ठीक है। तो अभी क्या है कि हम लोग रेड कर रहे थे ना, तो मतलब यहाँ पे टावर जो बने हुए हैं, इन टावर में इस बेस के बंदे आके और हमारे टीममेट को किल कर रहे थे, ठीक है। तो इसलिए क्या है कि मैं लगातार अब टावर पे बजूका चला रहा हूँ ताकि ये बंदे जैसे ही टावर में आए और किल हो जाए, मतलब इनके मुंह पे बजूका चला रहा हूँ अब मैं डायरेक्ट। और इधर की साइड में जो ये स्टील का बेस बना हुआ दिखाई दे रहा है, जो मतलब बिल्कुल इस बड़े वाले बेस के पास में, तो इसमें मैं बजूका इसलिए चला रहा हूँ ताकि ये बेस वैसे ही बजूका से ही ड्रिल हो जाए। अब देखो ये बंदे देखो क्या कर रहे हैं, मतलब हमारा जो यहाँ पे टावर बना हुआ है ना, जिसमें से मैं बजूका चला रहा हूँ, इस पर भी बजूका चला रहे हैं वो वहाँ से। चलो तो उस बंदे को तो मैंने बजूका चला के नॉक कर दिया है। वैसे यार ध्यान तो पूरा है, लेकिन क्या है कि मतलब बजूका अगर इसी तरह से वो लोग हमारे टावर पे भी चलाते रहे ना, तो हमारा टावर भी टूट जाएगा यार। अब वैसे बंदा तो देखो मुझे दिखाई दे नहीं रहा है टावर में, लेकिन फिर भी मैं अंदाजे से चला रहा हूँ यार मतलब बजूका। तो दोस्तों हम लोग उस बेस पे रेड कर ही रहे थे, लेकिन तभी मुझे पता चला कि मेरे खुद के बेस पे रेड होना शुरू हो गई है। तो इसलिए उसके बाद मैं जल्दी से यहाँ पे अपने बेस पे आया। मेरे जो दोस्त है वो सभी वहाँ पे पीवीपी कर रहे थे उस बेस पे, और मैं आ गया यहाँ पे अपने बेस को बचाने के लिए। इस बंदे ने देखो कितना सारा मतलब ड्रिल कर दिया है मेरे बेस को यार, कितना सारा रेड कर दिया है, कितनी वाले तोड़ दी इसने। एक बार मैं देख कर जाता हूँ कि ये बंदा है किधर।
यार तो इधर की साइड में तो बंदा है नहीं। और यार फुट स्टेप आए, ओके। तो ये पीछे की साइड में वैसे मैं ग्रेनेड लॉन्चर लेकर आया था क्योंकि मुझे पता था कि ग्रेनेड लॉन्चर से सही रहेगा। वैसे दोस्तों मैं खुद भी मतलब नॉक हो गया था, लेकिन दिक्कत वाली बात कुछ भी नहीं है। मैंने अपने ग्रेनेड लॉन्चर वापस उठा लिया था और ये बंदा वापस दोबारा फिर से यहाँ पे आ चुका था मेरा ग्रेनेड लॉन्चर लेने के लिए, लेकिन उससे पहले मैंने इसको किल कर दिया है। और इस बार मैंने ये ग्रेनेड लॉन्चर थोड़ा संभल के चलाया ताकि मैं खुद नॉक ना हो। तो गाइस यार ज़रूर इस बंदे ने ना स्लीपिंग बैग लगा रखे हैं मेरे बेस के पास में। तो इसने देखो वापस स्पॉन होके एसएमजी चलाई है, नूबड़े के पास में अब एसएमजी रह गई है। तो पहले तो मैं एक काम करता हूँ, अपनी हेल्थ पहले मैं फुल कर लेता हूँ, ठीक है। और फिर उसके बाद में इस बंदे को देखते हैं यार, बाहर इसके स्लीपिंग बैग भी तोड़ेंगे, नहीं तो ऐसे तो क्या है ये बार बार में आके और रेड करता रहेगा अपने बेस पे। चलो अभी तो अपनी हेल्थ मैं पूरी तरह से फुल करके ही बाहर जाऊँगा। तो दोस्तों हेल्थ मेरी पूरी तरह से फुल हो चुकी है अब, ठीक है। सिरिंज लगने वाली है, ओके। तो सिरिंज लग चुकी है और बंदा यहीं पर ही है पास में ही, देखता हूँ किधर की साइड में है ये। चलो एसएमजी से नॉक थोड़ी हो जाऊंगा भाई मैं। अच्छा फार्मस थी इसके पास में गाइस। यार गाइस मुझे तो लग रहा है कि इसने बेस के पास में ना पूरा जुगाड़ कर रखा है यार, मतलब कुछ ना कुछ इसने लूट रख रखी है खुद की, इसलिए ये फार्मस लेकर आया है। और स्लीपिंग बैग तो वैसे मुझे इसके मिल ही गए हैं, तो इन्हें तो तोड़ ही देता हूँ। ये देखो इतने सारे स्लीपिंग बैग लगा रखे थे, लेकिन दिमाग नहीं है कि इतने पास में नहीं लगाने चाहिए थे, मुझे दिख जाएंगे तो मैं तोड़ूंगा ही ना। तो चलो यार गाइस अब मैं अपने बेस को रिपेयर कर लेता हूँ, वो बंदा वापस नहीं आएगा। तो बस आज के लिए इतना ही। अगर आज के ये वीडियो आप सभी को पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, और साथ ही साथ जिन लोगों ने अभी तक भी हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से यार सब्सक्राइब कर लीजिए। हम मिलेंगे एक और न्यू गेम प्ले में, तब तक के लिए गुड बाय।